कि मनुवन सिंग जी जा चुके हैं नरेंद्र बहूदी जी आ चुके हैं से यूटूब किरेटर ख्लासिक श्टूडियो जा चुका एं और अब आ चुका है यूतूब क्रेटर स्टूडियो बीटा तो इसीवेडियो में बताने वाला जोजित एक वंदर वाच टैम को तरहण के हैं नहीं है और कौपे रख स्ट्राइप कर सकते में करना चलो बटावाट जो सबसे पहले को अपको आपको पर आपको ऊपन कर लेना है वहाँ पर आपको कहीं शौ नहीं करेंगा कि आपका वाच्टाइम कितुना रहता है कितने सबस्ट्राइबर से रहते हैं में आपको बताता हूँ जरह एक मिनट यहाँ पर आपको एक ओप्षिन दिखेगा एनलीटिक्स का अब भाई आप बोलोगे एनलीटिक्स में जाकर वह आपको चुरूब बत तक कितना वाच टैम होआ है नहीं को लाइफ टाइम पर क्लिक करना है अगर आपक चेनल को जाए है जब आपका टार्गेट पूरा हो गाना वहां पर आपको लास्ट के 365ல का वाच्टम काउंट किया जाएगा यहां पर आपको मैत को दिखा देगा व३ दिखा देगा सब दिखा देगा वह जाहिए यहां leads कि लीवस से बैले तो वो भी बतातो ज़र एक मिनिट यहां पर आपको एक option दिखेगा search बार करें एक पर जैसे लेंस होता है वो option बनाऊगा यहां पर आपको डेर साथ status and feature का option दिखेगा status and feature पर click करोगे यहां पर आपको directly एक option खुलेगा creator studio classic वाला classic के अंदर तो आपको आती है चलाने क्लासिक इंदर monetization tab आजाएगा वहां पर आपको एक दो जैसे smiley बनी आते कि हाँ आपके बैस कोई copyright नहीं है एक मायूत सा सैड सा फेस आता है YouTube का बना हुआ वहां पर आपको सब श्यों कर जाकर कि कितनी strike है कितना है कितना नहीं है वैसे creator studio बीटर में एक अच्छी चीज आपको जैसे आप home page खोलोगे ना वहीं पर आपको नोटिफिकेशन आजाएगी हाँ आपने किसी का माल चुरा है किसी की ऐसी तैसी गरिये मतलब किसी का समान चुरा है उसका अपने content यूज कर आपको corporate strike में लिया वागर आपके बस नहीं शो करता तब आप status and feature में जाकर check कर सकते हो बाकी रही watch time का watch time भी आप status and feature में जाकर check कर सकते हो लेकिन आप analytics में जाकर अच्छी से check कर पाओगे analytics में क्या होगा ना वहाँ पर आपको last 365 days का बता देगा इसमें क्या होता है जो आपका status and feature में जाकर बताता है वो दिरे-दिरे count होता है वो एक-दो दिन में count होता है उसका data delayed रहता है इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि analytics में जाओ YouTube Studio beta का analytics एक दम फास्ट है अपनो वीडियो का watch time मतलब जो audience situation आता है वो जल्दी से जल्दी आता है वीडियो डालने के 10 मिनट बाद आता है क्योंकि ये YouTube Studio beta आ चुका है बाई classic में दो दिन लगते दे डेर दिन लगता था जितना भी लगता था लेकिन creator studio beta के अंदर जल्दी से watch time भी आता है यहाँ पर आपका watch time count भी हो जाता है सब कुछ हो जाता है कितना gain हुआ है बस इस वीडियो में इतना ही ऐसे आप track चेक कर सकते हो और यहाँ पर अगर आप तो बहुत पहले सबीचर यह फीचर जो निकाले ने यूटूब creator studio beta वालों ने यह अलग अलग फीचर इसलिए इसमें डाले है ताकि लोग classic को भूल जाए beta में आजाए लेकिन इनको यह नहीं पता कि beta भी इतना बड़ी अवर्क नहीं गर जितना classic करता है classic की बात ही अलग वीडियो बना दूँ एकदम अच्छे से वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना और बहुत सारे फीचर यहां पर आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट लाइब इवेंट लाइश्ट्रीम नाओ वियार कस्टुमाइज कर सकते हो चैनल को सारे फीचर है बॉस्ट्राइम इक है बीटर के अंदर आनलीटिक्स में जाकर करो बस राइक आएगी तो आप खुदी नोटिफिकेशन आएगा खुद नोटिफिकेशन नहीं आता तो स्टेटर संट फीचर में जाकर आप सिंपली चेक कर सकते हो बस इस वीडियो में इतना ही अच्छी लगी हो लाइक कर स अगर चैनल सब्सक्राइब करना है बाकी और इस वीडियो में इतना ही और बाए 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 और फू देख रहो मेरा हाथ गील हो गया भाई पसी और ऐसे बाए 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 बाए